नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से top gallant civil service academy में। आज के इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश खेल से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने वाले हैं और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न होंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ये मध्य प्रदेश की सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो mppsc हो, mpsi हो, mp police हो या फिर patwari का एग्ज़ाम हो। सारे एग्ज़ाम्स के लिए जो मध्य प्रदेश में परीक्षाएं आयोजित की जाती हैं उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं निवेदन करूंगा कि वीडियो को लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देखें और यहाँ पे आंसर्स देने की ज़रूर कोशिश करें, देखें कि आप पे कितना यहाँ पे बन रहा है, कितना प्रश्न सही बन रहा है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आप अगर हमारे मॉक टेस्ट जितने भी यहाँ पे आते हैं उसकी पीडीएफ के लिए हमारे Telegram channel से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे वीडियो अपलोड होने के एक से दो दिन बाद वहाँ पे हमारे द्वारा पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है, तो Telegram channel से ज़रूर जुड़ें, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई जा रही है। इसके अलावा अगर किसी प्रकार की समस्या है तो आप हमें topgallant twenty eighteen at the rate Gmail dot com पर मेल करके अपनी समस्या के बारे में पूछ सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको उसमें आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा। इसके अलावा आप, आप हमें फेसबुक पेज, ग्रुप, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए, क्योंकि जितने भी यहाँ पे बदलाव या जो भी चेंजेज होते हैं इन सब वेबसाइट जो जितनी भी सोशल नेटवर्किंग साइट हैं उन पे हमारे द्वारा जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आज का, <clears throat> मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? चार ऑप्शंस हैं, जूडो, सेलिंग, कुश्ती या फिर मलखंब। सही आंसर आपको बताना है मध्य प्रदेश का राजकीय खेल। सही आंसर है इसका मलखंब मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। और जैसा कि आप इस पे देख पा रहे होंगे इमेज में, ये जो है इसमें एक पोल होता है और पोल के आसपास ही इसमें ये करतब दिखा के खिलाड़ी और इस खेल को खेलते हैं। ठीक, तो देख लेते देख सकते हैं यहाँ पे आप क्लियर। तो पहले का जो सही आंसर है वो है मलखंब। आगे बढ़ते हैं, सेकंड देखते हैं, मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखंब, इसी से रिलेटेड है ये भी प्रश्न मलखंब से ही, कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखंब किस वर्ष घोषित किया गया था। ठीक है, चार ऑप्शन है यहाँ पे, 2011, 2012 और 2013 है, 14 है। आपको सही आंसर बताना है। तो सही आंसर है इसका वो है 2013 और 10 अप्रैल 2013 में इसे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल घोषित किया गया। आपको पता होगा भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है।
ये जो हॉकी खेल है ये अभी इसको आधिकारिक रूप से घोषित नहीं किया गया है, फिर भी इसे भारत का राष्ट्रीय खेल माना जाता है, लेकिन आधिकारिक रूप से घोषित नहीं है। तो इसका सेकंड का सही आंसर है 2013। आगे बढ़ते हैं, थर्ड देखते हैं, मध्य प्रदेश खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग कब गठित किया गया है? देखिए यहाँ से ये जितने भी विभाग हैं इन सबसे प्रश्न अधिकतर आते रहते हैं एग्जाम में, तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए जानना। मध्य प्रदेश खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग 1969 है, 72, 75 या फिर 80। सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर है इसका 1975 में ये जो खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग है ये गठित किया गया था। और वर्तमान में जो इस विभाग के मंत्री हैं वो हैं जीतू पटवारी। जीतू पटवारी इसके मंत्री हैं, ये भी इम्पोर्टेंट हैं आपके लिए, याद रखिएगा इन्हें। और इस विभाग का जो गठन किया गया था वो खेलों के विकास के लिए इस विभाग का गठन किया गया था, यहाँ पे ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो थर्ड का सही आंसर है 1975। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ से देखते हैं, मध्य प्रदेश की प्रथम खेल नीति कब घोषित बनाई गई थी? ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। और जैसे कि ऑप्शंस हैं इसमें 1980, 1985, 89 या फिर 94। सही आंसर आपको बताना है। मध्य प्रदेश की पहली खेल नीति यहाँ पे पूछा है, ठीक है, ये भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। तो पहली खेल नीति जो है वो 1989। अब जब बात पहली की हुई है यानी कि इसके आगे भी खेल नीति बनाई गई, तो वो है दूसरी और नवीन जिसे बोलते हैं। दूसरी खेल नीति जो बनी वो बनी 2005 में। 2005 में दूसरी खेल नीति बनाई गई। तो दोनों आपको याद रखना है। तो पहली खेल नीति इस फोर्थ का आंसर है 1989। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ देखते हैं, मध्य प्रदेश क्रीड़ा परिषद को परिवर्तित करके किसका गठन किया गया था? चार ऑप्शन है, मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण या फिर मध्य प्रदेश खेल परिषद, क्रीड़ा प्राधिकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताना है आपको कि जो क्रीड़ा प्रदेश को परिषद को परिवर्तित करके किसका गठन किया गया। सही आंसर है इसका मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण बनाया गया था। ये बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण, और ये 2011 में इसका गठन किया गया था। इसका मुख्यालय जो है वो है भोपाल में, ये भी आप याद रख सकते हैं, इसका मुख्यालय है भोपाल में। तो फिफ्थ का सही आंसर है मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण। आगे बढ़ते हैं, सिक्स्थ देखते हैं, मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण का अध्यक्ष मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राज्य खेल मंत्री या फिर राज्य वित्त मंत्री। सही आंसर है इसका राज्य खेल मंत्री जो हैं वो मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण के अध्यक्ष होते हैं। और वर्तमान में जो खेल मंत्री हैं वो हैं जीतू पटवारी। अभी हमने इनके नाम की चर्चा की है तो याद होगा आपको, जीतू पटवारी। ठीक है, सेवन्थ देखिए, भारतीय खेल प्राधिकरण का क्षेत्रीय कार्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ है? इम्पोर्टेंट है ये भी आपके लिए। मध्य प्रदेश में, में जो भारतीय खेल प्राधिकरण का क्षेत्रीय कार्यालय है, चार ऑप्शन से इंदौर, भोपाल, जबलपुर या फिर ग्वालियर। सही आंसर है इसका भोपाल। भोपाल में इसका क्षेत्रीय कार्यालय है जो कि भोपाल के गोरा गांव स्थान में है।
याद रखिएगा, कई बार हो सकता है कि आपको भोपाल ना दे, गोरा गांव दे दे, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये गोरा गांव स्थान कहाँ है? भोपाल में ही है। और भारतीय खेल प्राधिकरण का जो गठन किया गया था वो किया गया था 1984। ओके, ये भी आप इसमें याद रख सकते हैं। तो सेवेंथ का सही आंसर है भोपाल। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश शासन की पायका योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? शिक्षा, पर्यटन, कृषि या फिर खेल? सही आंसर आपको बताना है। खेल is the right answer of eighth question. Madhya Pradesh शासन की पायका योजना खेल से संबंधित है। उद्देश्य क्या है इसका? ग्रामीण क्षेत्रों में खेल अधोसंरचना के विकास के लिए या खेल अधोसंरचना को बढ़ावा देना इस पायका योजना का उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा खेल पंचायत का आयोजन कब की आ, कब किया गया था? 2005 में, 7, 9 या फिर 11? सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर है इसका 2007 में मध्य प्रदेश द्वारा खेल पंचायत का आयोजन किया गया था। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं टेंथ। मध्य प्रदेश में खिलाड़ियों की मदद के लिए मुख्यमंत्री खेल कोष से कितनी सहायता राशि दी जाती है? पचास हज़ार की, एक लाख की, दो लाख की या फिर पाँच लाख की? तो सही आंसर है इसमें दो लाख की मध्य प्रदेश में खिलाड़ियों को दी जाती है मुख्यमंत्री खेल कोष से राशि। और ये जो कोष है ये 2012 में बनाया गया था, ये भी आप याद रख सकते हैं अगर यहाँ से प्रश्न बने तो। तो सही आंसर क्या हुआ इसका? दो लाख। आगे बढ़ते हैं एलेवेंथ। मध्य प्रदेश खेल राजधानी के उपनाम से किस शहर को जाना जाता है? तो खेल राजधानी इंदौर या भोपाल, उज्जैन, सागर बताइए। तो खेल राजधानी इंदौर है मध्य प्रदेश की, पता होगा आपको इंदौर जो है वो मध्य प्रदेश की खेल राजधानी है। ठीक है, तो सही आंसर है इसका ए, इंदौर। आधिकारिक राजधानी भोपाल है, जिसको प्रशासनिक राजधानी भी बोलते हैं। संस्कार राजधानी जो है वो है जबलपुर। राजधानियाँ ज़रूर आपको याद रखनी चाहिए। और जबलपुर, इसके अलावा जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो है पचमढ़ी, ये भी आप याद रखिएगा, ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी है। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा है खेल राजधानी, तो Indore is the right answer. आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के एकमात्र आवासीय खेल कूद विद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? सीधी, रीवा या की गई है रीवा, सीहोर, सागर। ऑप्शन है यहाँ पे सीहोर सही आंसर है इसका बारहवें का। यहाँ पे एकमात्र आवासीय खेलकूद विद्यालय की स्थापना की गई है, तो Sehore is the right answer. आगे बढ़ते हैं थर्टींथ। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहाँ पर स्थित है? भोपाल, ग्वालियर, इंदौर या फिर जबलपुर? लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान सही आंसर है ग्वालियर में ये स्थित है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1957 में हुई थी, ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, एल एन यू पी जिसे बोलते हैं, Laxmibai national institute university for physical education. Okay, आगे बढ़ते हैं। स्कूल शिक्षा के अंतर्गत खेलकूद का एक नया एक पीरियड अनिवार्य करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? स्कूल शिक्षा के अंतर्गत भाई खेलकूद के लिए ये कंपलसरी कर दिया गया है स्कूलों में कि भाई जो पीरियड ये कंपलसरी होगा खेल के लिए, तो स्कूल शिक्षा खेलकूद के लिए, ठीक है। तो या इसमें कौन सा राज्य है? ऑब्वियसली इसका जो सही आंसर है वो है मध्य प्रदेश, और और भी ऑप्शन है लेकिन Madhya Pradesh the right answer. Fourteenth question, आगे बढ़ते हैं। पंद्रहवा देखते हैं, मध्य प्रदेश सरकार ने प्रदेश के किस स्थान पर खेल गांव स्थापित करने की घोषणा की है? इंपॉर्टेंट है, खेल खेल गांव किस जगह पे? गोरा गांव, सतगढ़ी, पीलूखेड़ी या फिर कुंडे कुंडलेश्वर, कुंडलेश्वर है इसमें, ठीक है। तो सही आंसर है इसका सतगढ़ी। ये सतगढ़ी कहाँ है? भोपाल में है। अभी हमने किसकी बात की थी? गोरा गांव की भी बात की थी, गोरगांव की, ये भी भोपाल में है और सतगढ़ी भी भोपाल में है, याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये खेलगांव सतगढ़ी में है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन्थ प्रश्न देखिए, मध्य प्रदेश के किस नगर में देश के प्रथम सेलिंग स्कूल की स्थापना की गई थी? ग्वालियर, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, चार ऑप्शंस हैं। सही आंसर है भोपाल। भोपाल में पहले जो है सेलिंग स्कूल की स्थापना की गई थी और भारतीय ये नौसेना की सहायता से, इंडियन नेवी की सहायता से इसको बनाया गया था, याद रखिएगा इसे, इंडियन नेवी। तो सही आंसर है इसका सिक्सटीन्थ का Bhopal is the right answer. आगे बढ़ते हैं, सेवनटीन्थ देखते हैं, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कब हुआ था? तो राष्ट्रीय खेलों का आयोजन चार ऑप्शंस हैं, 56, 62, 81 या 2000 में किया गया। तो सही आंसर है 1962 में मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था। आगे बढ़ते हैं, एटीन्थ देखते हैं, ठीक है। और ये कहाँ किया गया था ये भी आप इसमें याद रख सकते हैं कि ना भाई 1962 में तो हुआ था, लेकिन कहाँ हुआ था? ये हुआ था जबलपुर में, तो इसे भी आप याद रखिएगा, जबलपुर में आयोजन किया गया था। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश के किस स्टेडियम में खेल संग्रहालय बनाया गया है? अभय खेल प्रसार, Roop Singh stadium, Tatya Tope stadium, Holkar stadium, ठीक है। तो ये खेल संग्रहालय इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पोर्ट्स म्यूजियम कहाँ पे है? सही आंसर है तात्या टोपे स्टेडियम, और ये कहाँ पे है? भोपाल में है। भोपाल में तात्या टोपे स्टेडियम में खेल म्यूजियम, खेल संग्रहालय बनाया गया है। और ये अभय खेल प्रसाल इंदौर में है, रूप सिंह ग्वालियर, और ये होलकर भी इंदौर, ठीक है, होलकर भी इंदौर में है। आगे बढ़ते हैं, nineteenth Usha Raje cricket stadium Indore को अब किस नाम से जाना जाता है? Very important, Nehru stadium, Aishbagh stadium, Tatya Tope, Holkar. बताइए इसका सही आंसर। सही आंसर है होलकर। उषा राजे क्रिकेट स्टेडियम को अब होलकर स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। और ये जो है नेहरू स्टेडियम, ये भी इंदौर में है, और ऐशबाग जो है ये भोपाल में है, ठीक है। तो याद रखिएगा, तात्या टोपे की अभी हमने चर्चा की, तो इसका सही आंसर है नाइनटीन का होलकर स्टेडियम। आगे बढ़ते हैं, बीसवा प्रश्न देखते हैं, अशोक पटेल स्टेडियम मध्य प्रदेश में कहाँ पे है? स्टेडियम से भी प्रश्न पूछ लेता है कई बार प्री में, तो आपको याद रखना है अशोक पटेल स्टेडियम जो है वो है जबलपुर में है, ठीक है। तो ये बीस का सही आंसर है, ट्वेंटी का Jabalpur is the right answer. आगे आ, ये थे हमारे बीस प्रश्न जिनकी हमने इसमें चर्चा की। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों को।
और फिर से आपको बता दूं कि आप Telegram channel पर जुड़ सकते हैं पीडीएफ के लिए और, और किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। जो भी इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हम जो वीडियोज़ अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद and I wish you all the very best to all.